देखो सबसे पहले यहाँ पे आपको समझना क्या है, एक वर्ड लिखा हुआ है एक्सेस, यहाँ पे है एक्सेशन, यहाँ पे एक्सेस। अगर आप लोग नोटिस कर रहे होगे, नीचे भी देखिएगा, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट। आपको पीपीटी ही देख करके लग रही होगी कि आपके पीपीटी के ऊपर कितनी मेहनत की गई है। तो बहुत मेहनत होती है आपको पढ़ाने के पीछे, तो उतनी ही शिद्दत के साथ आप लोग पढ़िएगा। तो अब आप लोग देख रहे होंगे ना यार, ये कहीं ना कहीं इनका जो प्रोनाउंसिएशन है वो ऑलमोस्ट सेम लग रहा होगा आपको, एक्सेस, एक्सेशन, एक्सेस, लेकिन इनकी स्पेलिंग अलग लग रही होगी और ऑब्वियस सी बात है इनकी मीनिंग भी अलग होगी। यही आपको देखिए मैं याद करवाते चल रहा हूं, ठीक है। देखो जैसे क्या, मान लीजिए यहां पे लिखा एक्सेस, भाई एक्सेस मतलब होता है पहुंच, ये बात सबको पता है, जिसको हम लोग कह सकते हैं एंट्रेंस, या जिसको हम कह सकते हैं एंट्री, जिसको हम कह सकते हैं अप्रोच, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए इसको आप ऐसे याद करिए, आपकी शादी होगी, है ना, ऐसा एग्जाम्पल लेते हैं लाइफ में जो आपसे बहुत ज्यादा कनेक्ट करती हो, रिलेट करती हो, जिससे आपको याद हो जाए। अब आपकी शादी होगी, शादी होने के बाद जाहिर सी बात है आप जाएंगे कमरे में, तो कमरे में जब आप करेंगे एंट्री, ठीक है, उसके बाद आप देखना आपको क्या करना है। बाकी मेरे जो रोल था यहीं तक था, एंट्रेंस, एंट्री आप अप्रोच करेंगे। अब एग्जाम्पल के तौर पे लिखा है the only access to the village is by boat, यानी जो आपका एक्सेस है कहां पे, गांव के लिए, वो कैसे बस आप जा सकते हो, बोट के द्वारा जा सकते हो। तो एक्सेस का मतलब होता है कहीं पे एंट्री लेना, वो कहीं भी हो सकता है, बिल्डिंग हो सकती है, कोई ऑफिस हो सकता है कोई। और जैसे मान लीजिए मैंने लिखा, ये क्या हुआ, the stair case. अब देखो, अब जैसे मैंने यहां पे स्टेयर केस लिखा है, तो स्टेयर केस का मतलब सीढ़ी होता है, मतलब सीढ़ी इन the sense जो आप चढ़ते हो, ठीक है। तो ये क्या देता है हमें, गिफ्ट्स यानी देता है, क्या देता है, एक्सेस देता है, कहां के लिए देता है, to the top floor, top floor के लिए देता है। तो टॉप फ्लोर के लिए हमें एक्सेस कौन देता है, सीढ़ी देती है। तो एक्सेस का मतलब होता है कहीं पे एंट्री करना, राइट। और एक चीज अगर आपने ध्यान दिया होगा, ये भी मैंने आपको पढ़ाया था फिक्स प्रेपोजिशन में, एक्सेस के साथ जो हम प्रेपोजिशन का यूज करते हैं वो किसका यूज करते हैं, टू। अगला देखिएगा एक्सेशन। देखो भाई एक्सेशन का मतलब होता है पदारोहण। अब आप कहोगे पदारोहण क्या होता है, पदारोहण यानी पद ग्रहण जिसे हम लोग बोलते हैं। मैं थोड़ा बगल से पढ़ाता हूं आप लोग को सब कुछ दिखे। इसको हम बोलते हैं पद ग्रहण। पद ग्रहण क्या होता है, अब जाहिर सी बात है कि अगर सपोज करिए आपके पिताजी अभी पूरे घर के मुखिया हैं, कल को वो जिम्मेदारी किसके ऊपर आने वाली है, आपके ऊपर। आप पद ग्रहण करेंगे अपने घर के मुखिया होने का और सारी जिम्मेदारी आप निभाएंगे। उसी तरीके से आपका लड़का, मान लीजिए आपके पिताजी राजा हों, तो उस राजा का जो पद ग्रहण है वो आप करेंगे। एक तरीके से आप अपने आपको अपने घर का राजा ही समझिए, ठीक है। आज आपके पिताजी हैं, कल को आप होंगे, परसों आपका लड़का होगा। तो <clears throat> यहाँ पे एक्सेशन का मतलब पदारोहण होता है, यानी जिसको हम लोग सक्सेशन कहते हैं। क्या बोलते हैं? आपने कहा सर सक्सेशन बोलते हैं। सक्सेशन मतलब होता है उत्तराधिकारी, जिसको हम लोग एक तरीके से और बोल सकते हैं कमिंग टू थ्रोन। क्या बोल सकते हैं भाई? Coming to throne. सेंटेंस देखिएगा, यहाँ पे लिखा है 1926 was the year of emperor Hirohito's accession to the throne, यानी सिंहासन पर जो चढ़ने का समय था सम्राट ही, हीरो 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 क्या नाम है वे इसका, ये हीरो हिरोतो का, वो था 1926। यानी हमने एक्सेशन का मतलब क्या बताया कि ये राजा की जगह लिया था, इसने पद को ग्रहण किया था, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल और देखिएगा, जैसे मैंने कहा कि the queen's accession to the throne, अब मैंने बोला queen's accession to the throne, यानी ये रानी के सिंहासन पर होने की बात हो रही है। तो यहाँ पे आपने देखा भाई हमने क्या लिखा है, एक्सेशन लिखा है, और इसके साथ भी देखिए हमने टू लिखा है। खैर यहाँ मैं फिक्स प्रेपोजिशन आपको नहीं पढ़ा रहा हूं फिर भी, ठीक है। अगला देखिएगा, एक्सेस लिखा है। एक्सेस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अत्यधिक, यानी जिसे हम बोल सकते हैं सरप्लस, जिसको हम बोल सकते हैं सरफीट, जिसको हम बोल सकते हैं मोर देन रिक्वायर्ड, यानी जरूरत से ज्यादा, जरूरत से ज्यादा। वो एक्सेस कह रहे हैं यार बड़ा एक्सेस हो गया। कभी कभी खाना एक्सेस हो जाता है। जैसे देखिए मैं खैर ऐसा करता हूं, मैं एक्सेप्ट करता हूं आप लोगों के सामने, आप ऐसा करते हैं मुझे जरूर बताइए। अगर जैसे मैं किसी शादी, मैं शादियों में बहुत कम जाता हूं, एक्चुअली मेरी जो जान पहचान है ना वो बहुत कम है, मतलब मेरा सर्कल बहुत छोटा है, मैं बहुत कम लोगों से मतलब रखता हूँ, लेकिन जिनसे भी मतलब रखता हूँ अगर उनके यहाँ कोई फंक्शन है, ठीक है, तो अगर मैं उनके यहाँ पे जाता हूँ तो मैं भाई बहुत खींच के खाता हूँ। पता नहीं मेरे अंदर ये चीज़ है, मतलब मैं शर्माता किसी से नहीं हूँ खाने में, मतलब मैं किसी को जानता नहीं तो उनसे शर्माऊँ क्या, अननोन लोगों से शर्माता नहीं हूँ, नोन लोगों से शर्माना ही क्यों है। तो इस वजह से मैं खाता खूब भरपेट हूँ, तो एक्सेस हो जाता है, पता है। उसके बाद मुझे इनो भी लेना पड़ता है। अभी एक मैं आपको वाकया बाद में बताऊंगा, पहले ये पढ़ा लेता हूं। जैसे लिखा है एन, यानी देखिए एक बार गौतम बुद्ध से पूछा गया था कि ये बताइए कि अति क्या है, बुराई क्या है, मतलब बुराई क्या है। उनके एक शिष्य ने पूछा था, तो गौतम बुद्ध ने कहा था कि किसी भी चीज की अति बुराई है, यानी वो चाहे प्यार हो, चाहे पढ़ाई हो, चाहे नफरत हो, कोई भी चीज को अगर आपने अति कर दिया, more than required, more than desired, more than एक्सेस, ठीक है, तो वो चीज हो गई आपकी ना, तो अगर कोई चीज एक्सेस हो गई, अति हो गई, तो वो गड़बड़ है। तो इंथुजियाज्म हद से ज्यादा क्या है, वो गड़बड़ है। जैसे मैंने कहा they both eat to excess, they both eat to excess, यानी उन लोगों ने क्या भरपेट खाया, एक्सेस हद से ज्यादा, ठीक है। अच्छा जी, अब आते हैं एक्सेप्ट। देखो भाई एक्सेप्ट तो सबको पता है, एक्सेप्ट मतलब स्वीकार करना होता है, यानी अग्री टू रिसीव, जिसको हम लोग बोल सकते हैं एक्वायर, जिसको हम लोग बोल सकते हैं ऑब्टेन। एक्वायर बोल लीजिए, ऑब्टेन बोल लीजिए, प्राप्त करना। ये टी लिखा हुआ है, जैसे लिखा हुआ सी वाज इन मुंबई, वह मुंबई में था। टू एक्सेप्ट स्वीकार करने के लिए, an award for her latest book, अपनी लेटेस्ट बुक के लिए अवार्ड रिसीव करने के लिए वो मुंबई में था, ठीक है। अब जैसे मैंने बोला he accepted a pen as a present, he accepted as a pen as a present, यानी प्रेजेंट मतलब यहां उपहार है, तो उपहार के रूप में उसने क्या प्राप्त किया, एक पेन प्राप्त किया। अब आ गया एक्सेप्ट। एक्सेप्ट <clears throat> मतलब होता है के अलावा, के अलावा का मतलब हो गया not including, यानी जिसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, एक्सक्लूडिंग। एक्सक्लूडिंग बोलिए चाहे not including बोलिए, ठीक है। एक्सक्लूड करने का मतलब होता है किसी चीज को बाहर कर देना। यूजुअली अगर आपके पास पैसा नहीं है, या इस दुनिया, देखिए ये दुनिया में ऐसा ही चलता है, ठीक है। क्या करते हैं लोग कि अगर आप जाति के छोटे हैं, या आप पैसे से गरीब हैं, या आप देखने में बदसूरत हैं, तो लोग अलग कर देते हैं, जिसे हम रेसिज्म कहते हैं। लोग समाज से एक्सक्लूड कर देते हैं। ये कभी ना कभी आपने झेला होगा, मैंने भी झेला है। मतलब मैंने अपनी गरीबी की वजह से ये चीज़ मैंने बहुत शुरुआत में झेली थी, और अब तो मैं मतलब ही नहीं रखता, तो मुझे एक्सक्लूड कौन करेगा, ठीक है। तो एक्सेप्ट के मतलब होता है के अलावा, यानी not including या एक्सक्लूडिंग। तो everyone was there except for Shivam, यानी शिवम को छोड़कर हर कोई वहां पे था, प्रत्येक लोग वहां पे थे। जैसे हमने कहा he did not accept, या इसको ऐसे कह सकते हैं कि I work every day except Sunday. I work every day, मैं प्रत्येक दिन काम करता हूं, एक्सेप्ट संडे, यानी संडे को छोड़कर मैं प्रत्येक दिन काम करता हूं। अगला एक्सपेक्ट लिखा हुआ है। अब जैसे लोग कहते हैं ना कि अब मान लीजिए लड़का है लड़की है, दोनों प्यार करते हैं, दोनों में से किसी का मन भर गया तो वो दो ही बातें आपसे बोलेगा। पहला, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, ठीक है, फिर भी आप नहीं मानोगे, आप लगे रहोगे, नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो, ठीक है, मैं तुम्हारे लिए चांद तारे तोड़ के लाऊंगा, वो जो चंद्रयान थ्री के बाद चंद्रयान फोर जाने वाला है, इसमें चोरी से उसमें बैठ जाऊंगा, मैं चांद तुम्हारे लिए लेकर के आऊंगा, ठीक है, धरती पे तुम्हारे कदमों में उतार दूंगा। वो कुछ भी कर लो उसके बाद उसने कह दिया कि you deserve better, तुम मुझसे बेहतर डिजर्व करते हो और तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, अब समझ लो तुम्हारा कट चुका है। तो एक्सपेक्ट मतलब होता है, ये पहली इतने लंबे समय के बाद आज ये यहाँ पे ब्लैंक हुआ है, कोई बात नहीं, हम लोगों को समझ में आ गया है कि ये केबल की प्रॉब्लम है, एक दूसरा केबल मंगाएंगे, ओरिजिनल केबल मंगाएंगे। अभी तो काम चलाऊं लेकर के आ गया था मैं, जल्द मतलब फ्रिक्वेंटली ये चीज़ ना हो। खैर, एक्सपेक्ट मतलब होता है होप फॉर, यानी उम्मीद करना, जिसको आप लोग क्या बोल सकते हो, एंटिसिपेट बोल सकते हो, एंटिसिपेट। और जिसको पता है क्या बोला जाता है, इसको प्रेडिक्ट बोला जाता है, यानी जैसे भविष्य में किसी चीज की आ, वो करते हैं ना आप, भविष्यवाणी करते हैं। जैसे मैं कहूं मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, मतलब ये बात थी भविष्य की बात हो रही है, एक्सपेक्टेशन की बात हो रही है। तो they are experiencing, वो लोग, सॉरी they are expecting, वो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं a lot of applicants for the job, यानी इस नौकरी के लिए वो बहुत सारे एप्लीकेंट्स की उम्मीद कर रहे हैं, आशा कर रहे हैं कि बहुत सारे लोग इसके लिए अप्लाई करेंगे। ठीक है, जैसे मैं बोलूं he did not expect to see me, he did not expect to see me, मतलब उसने उम्मीद नहीं की थी टू सी मी, मुझे मुझसे मिलने का। जैसे कभी-कभी होता है कि आप रास्ते में जा रहे होते हैं, ठीक है, आप भी उसी जगह पे गए, आपके सामने वाला उसी जगह पे चला गया, तो कह रहे हैं अरे यार मुझे एक्सपेक्ट नहीं था कि तुम मुझे यहाँ मिलोगे, तो he didn't not, he didn't expect to see me. तो भाई यहाँ पे हमने देखो एक बार फटाफट रिवीजन कर लेते हैं। एक्सेस मतलब अप्रोच होता है, एंट्री होता है, एक्सेशन मतलब पद ग्रहण करना होता है या उत्तराधिकारी हम जिसे बोलते हैं, एक्सेस मतलब अधिक होता है, हद से ज्यादा, मोर देन रिक्वायर्ड, एक्सेप्ट मतलब स्वीकार करना, एक्सेप्ट मतलब एक्सक्लूडिंग, एक्सपेक्ट मतलब एंटिसिपेशन। अब एक बार सभी बच्चों से भाई मैं पूछना चाहूंगा कि बताइए क्या ये चीजें जिस तरीके से मैंने पढ़ाई बताई आपको क्लियर हुआ? मेरे भाई देखो, मैं अपनी तरफ से दो एग्जाम्पल लेकर के चलता हूं, एक तो जो आपके पीपीटी पे लिखा होता है, दूसरा जो मैं लिखवाता हूं। एक यहाँ पे जो मीनिंग लिखी होती है, दूसरा जो मैं लिखता हूं। इससे होता क्या है कि ये आपके माइंड में ज्यादा हिट करता होगा। एक तो लिखा हुआ है, दूसरा उसको मैं बताता हूँ, तो वहां पे आपको दो तीन शब्द भी मिलते हैं, दो एग्जाम्पल भी मिलते हैं। किसी एक वर्ड को याद कराने के लिए अगर हमने दो एग्जाम्पल लिख करके समझा दिया, उस पर हमने दो से मिनट, दो से तीन मिनट दिया, तो वो आपको याद हो जाता होगा। तो एक बार जल्दी से आप लोग मुझे फटाफट यहाँ पे बता दो कि ये चीजें आप लोगों को समझ में आ गई, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यही तरीके से मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ और मुझे लग रहा है ये एक बेस्ट वे होगा चीजों को लॉजिकली सीखने का, और साथ ही साथ कैसे वर्ड को आप सेंटेंस में पहचानोगे, उनकी क्या मीनिंग होती है किसी सेंटेंस के अंदर, उनको यूज कैसे करते हैं, वो हर चीज आप बताओ एक बार जल्दी जल्दी सब लोग बता दो। सहमत हैं आप सभी लोग?
आपकी सहमति देखिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप लोगों ने मुझे पैसा और समय दोनों दिया है और मुझे पता है, मैंने बता भी दिया है कानपुर है, अगर नहीं पढ़ाया ढंग से तो मुझे पता है यहीं पे आकर के धरना दे दोगे, मैं कहीं गली वली में मिला तो गिरा के भी मारोगे, है ना। वैसे भी लड़कियां खवाई हुई हैं मुझसे। सबको क्लियर हो गया? अच्छा, दो बार हो चुका है क्या ये? कोई बात नहीं, आ, आज फिर से हम केबल को बदल देंगे, don't worry, ठीक है। चलिए बढ़िया, अगले पे आते हैं। देख भाई, पहले मैं समझाऊंगा, पहले आपको समझना है। यहां पे क्या लिखा हुआ है? अल्टर। अच्छा, इस वाले अल्टर को देखिएगा, अल्टर ये वाला है अल्टर, यहां पे ई आर है, यहां पे ए आर है, दोनों में डिफरेंस क्या है? पहले मैं आपको हमारे यहाँ जो एक भाषा चलती है वो बता देता हूं। कहते हैं अरे वो तो पी के अल्टर हो गया था, मतलब वो वाला अल्टर पे मत जाइएगा। अल्टर होने का मतलब डुल हो गया था बिल्कुल पी करके, ठीक है। वो अल्टर अलग है, वो तो ऐसे बोलते हैं। ये अल्टर का मतलब होता है ना चेंज करना किसी चीज में, ठीक है, अमेंड करना मेरे भाई, अमेंड, अमेंड करना यानी किसी चीज को एक तरीके से रेक्टिफाई करना, यानी परिवर्तन करना, ठीक है। और ये जो अल्टर होता है, ये अल्टर का मतलब वेदी होता है, लेकिन आप वेदी नहीं समझ पाओगे कि यार कहना क्या चाहता है। ये holy table in a church, English में भी समझा देता हूं, a holy table in a church, या आप टेम्पल भी बोल सकते हो। मैं आपको समझाता हूं। जैसे आप कभी चर्च में जाइए, आप किसी मंदिर में जाइए, यूजुअली होता क्या है कि जैसे आ, आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए हम लोग जन्माष्टमी की पूजा कर रहे हैं, ठीक है, तो होता क्या है कि हम अपनी, जैसे मान लीजिए यहां तक कि एक टेबल लगा देते हैं, उस टेबल पे हम लोग अगरबत्ती, पूजा का सामान, ठीक है, फल वगैरह सब रख देते हैं। वैसे जब आप चर्च में जाएंगे तो चर्च में एक बना होता है, अ काइंड ऑफ टेबल होता है, और उस टेबल को हम रिलीजियस सेरेमनी के लिए, धार्मिक कार्यों के लिए यूज करते हैं, ठीक है, वो अल्टर होता है। लेकिन ये अल्टर होता है चेंज करना यानी परिवर्तन करना। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां लिखा है we have had to alter some of our plans, हमें करना है, ठीक है, क्या करना है, alter some of our plans, हमारे प्लान्स में से कुछ को हमें क्या करना है, अल्टर करना है। अल्टर करने का मतलब चेंज करना है। लड़कियां शायद इस शब्द से परिचित होंगी, उनका जो लहंगा होगा या उनके जो कपड़े होते होंगे, यूजुअली आप अल्टर कराने लेके जाती हैं। ये लड़के भी लेकर जाते हैं, लेकिन लड़कियां ज्यादा लेकर के जाती हैं कि भैया कहाँ गए थे, अल्टर कराने गए थे। तो अल्टर क्या करते हो, सिलाई करवाते हो, ठीक है, और इधर भी सिलाई। तो अल्टर में तुम क्या करती हो, अल्टर में जब सिलाई करवाती हो तो चेंज हो जाता है ना। पहले तुम इतनी थी, साइज की, अब इतनी हो गई तो अल्टर करा लिया। अब लड़कों का क्या है, एक तो पैर पतले होते हैं, आजकल लड़कों का देखो अजीब स्थिति है, उल्टा हो गया। लड़कों, पहले लड़कों के पैर मोटे होने चाहिए, लड़कियों के पतले, अब उल्टा होता है, लड़कियों के पैर मोटे हैं, लड़कों के पतले हो गए, वो सुखंडी टाइप के जो होते हैं नहीं, मुर्गा छाप टाइप के, और उसमें भी वो नैरो पहनते हैं। देखो कुछ तुम छपरी लोगों को देखो, वो घुटने के ऊपर तक पहन लेते हैं भाई, और उसको ऐसे खिसका के अलग ऐसे चलते हैं, ठीक है, पुष्पा अलग बने रहते हैं। तो वो अल्टर करना होता है, अल्टर। तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैंने बोला I have to alter some of my plans, I have to alter some of my plans, यानी मुझे अपने प्लान्स में से कुछ को अल्टर करना है, यानी चेंज करना है, बदलना है, ठीक है, ए एल टी आर। यहां देखिएगा ही बोर्ड, बोर्ड मतलब क्या होता है, झुकना। आप इसको प्लेस ऑफ वर्शिप भी बोल सकते हो, पूजा करने का स्थान, या आप इसको होली टेबल इन चर्च बोल सकते हो। तो ही बोर्ड वह झुका, झुकने का मतलब ऐसे, ठीक है। बिफोर the alter, किसके सामने झुका, अल्टर के सामने झुका। अल्टर मतलब वही जो पूजा वाली टेबल थी, है ना, पूजा की टेबल <laughs> वो पूजा नहीं जो आप समझ रहे हैं, वो अलग मैं आपको बता रहा हूं, समझ गए होंगे, ठीक है। जैसे पीपल, जैसे एक एग्जांपल अगर मैं अपनी तरफ से लिखूं, क्या लिखूं, people bow before the altar, ठीक है। लोग क्या करते हैं, अल्टर के सामने झुकते हैं, यानी नतमस्तक होते हैं, ठीक है। अब देखो एक एसेंट लिखा है, एक एसेंट लिखा है। सबसे पहले ना इसमें स्पेलिंग थोड़ा ध्यान से देखिएगा, एसेंट और एसेंट में, जैसे यहां पे लिखा एसेंट में double S S C N T, यहां एस के बाद सी ई एन टी, यानी इन्होंने डिफरेंस क्या किया है, यहां पे इन्होंने सी लिखा है और यहां पे इन्होंने एस लिखा है। तो ये जो एसेंट होता है इसका मतलब होता है स्वीकृति देना, यानी एक्सेप्ट करना, किसी चीज को एक्सेप्ट कर लिया, किसी चीज को अग्री कर लिया, या कह सकते हैं किसी चीज को अलाउ कर दिया, या किसी चीज को अप्रूवल दे दिया, या किसी चीज को सैंक्शन कर दिया। क्या कर दिया, सैंक्शन। अब इतना तो याद ही हो गया होगा कि ये वाला जो हमारा एसेंट होता है इसको हिंदी में कहते हैं स्वीकृति देना किसी चीज के लिए, और इंग्लिश ये आपके सामने लिखी है। इसको चाहे हम एक्सेप्ट बोलें, चाहे हम अग्री बोलें, चाहे हम अलाउ बोलें, चाहे हम अप्रूवल बोलें, चाहे हम सैंक्शन बोलें, यानी स्वीकृति देना। ये जो एसेंट है इसका मतलब क्लाइंब होता है, यानी चढ़ाई करना। क्या मतलब होता है, कहीं पे चढ़ाई करना, ठीक है, लिखा हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे एसेंट हो गया, यहाँ पे एसेंट हो गया। अब एग्जाम्पल देखिएगा, The director has given her assent, director ने दे दिया है, क्या दे दिया, अपनी स्वीकृति दे दी है टू द प्रपोजल, यानी प्रपोजल के लिए जो उनका प्रस्ताव था उस प्रस्ताव के लिए डायरेक्टर ने अपनी मंजूरी दे दी, ठीक है। तो यहाँ पे स्वीकृति देने का मतलब मंजूरी देना। ये देखो सी मेड हर, उसने बनाया अपना पहला सफल ascent of Everest last year, यानी एवरेस्ट पे चढ़ाई उसने सफलतापूर्वक पिछले साल कर ली। तो दोनों में ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं तो the ascent had taken 4 hours, मैंने लिखा the ascent had taken 4 hours, यानी जो चढ़ाई है उसने कितने घंटे लिए, आपने कहा 4 घंटे। अब यहां पे आप ये नहीं लिख सकते कि A S, A double S E N T, ये ध्यान रखना, अगर कभी मान लीजिए ये ऐसा पलट के पूछ दे कभी एग्जामिनेशन के अंदर तो ध्यान रखना यहाँ पे टेकन 4 आवर्स मतलब चढ़ाई ने 4 घंटे लिए, ज्यादा ऊंचा चढ़ना होगा तो 4 घंटे लग गए, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए मैं ये बोलूं कि द प्राइम मिनिस्टर या the PM assented to the change, यानी जिस बदलाव की मांग हुई थी, चेंज मतलब यहां बदलाव समझिएगा, जिस बदलाव की मांग हुई थी उसके लिए प्रधानमंत्री जी ने क्या दे दी, आपने कहा सर मंजूरी दे दी। प्रधानमंत्री जी ने क्या दे दिया, मंजूरी दे दिया। तो एक बार जल्दी से फटाफट देख लें, ए एल टी आर जो अल्टर है, ई आर वाला, उसका मतलब चेंज होता है। ए एल टी आर जो अल्टर होता है वो एक होता है kind of table for religious purpose या रिलीजियस सेरेमनी, धार्मिक कार्यों के लिए प्रयोग किए जाने वाला ऊंचा टेबल। उसके बाद एसेंट होता है, A double S C N T, assent मतलब स्वीकृति देना होता है, जिसे हम लोग बोलते हैं अप्रूवल देना या जिसे हम बोलते हैं सैंक्शन करना, ठीक है। और ये एसेंट जो होता है इसका मतलब होता है क्लाइंब करना यानी चढ़ाई करना। उम्मीद करता हूँ ये भी याद हो गया, ठीक है। सर अपना सर्कल क्यों छोटा रखते हैं, ज्यादा लोगों से क्यों नहीं मिलते, हमें भी बताइए आपका। हाँ एक काम करते हैं, आइए इसी में से घुस करके बाहर चाय बनाते हैं, आपके साथ बैठ के बातें करते हैं, अपना अनुभव बांटते हैं, पढ़ाई लिखाई होती रहेगी। एसएससी का क्या है वो तो आता रहेगा, ठीक है। आप देखो भाई, adopt, adapt, adapt, amicable, amicable, amiable, ठीक है। अब इसमें भी जरा देख लीजिए आप सभी लोग, ये क्या लिखा हुआ है, तीनों को और ये दोनों को, ठीक है। यहां पे लिखा है एडॉप्ट, एडॉप्ट मतलब होता है गोद लेना, ठीक है। ये एडाप्ट, एडाप्ट मतलब होता है खुद को अनुकूल बनाना।
और ये होता है अडेप्ट मतलब निपुण, ठीक। देखो पहले मैं तीनों को समझा देता हूं, उसके बाद मैं लिख दूंगा। ये जो एडॉप्ट होता है, जाहिर सी बात है कल को आपका ऐसा मन हुआ कि आप बच्चे नहीं करना चाहते क्योंकि आपको ये एहसास हो गया दुनिया में खुद इतने लोगों ने बच्चे कर लिए हैं कि धरती पे बहुत ज़्यादा भार हो चुका है और धरती के ऊपर आप एहसान करना चाहते हैं और आपका पति इतना समझदार है कि वो अपनी मर्दानगी को साबित नहीं करना चाहता है और आप इतनी समझदार हैं कि आप दो चार बच्चे फेंक के इस समाज को मारना नहीं चाहती हैं, तो आप बच्चों को गोद ले लेंगी, वैसे भी बहुत अनाथ बच्चे हैं, ठीक है। अडॉप्ट, अब मान लीजिए उस बच्चे को जिसको आपने गोद लिया है, या इस दुनिया का कोई भी जानवर या कोई भी, कोई भी जानवर, आप भी जानवर में ही आते हैं, the man is the only animal that can talk, बस इतना अंतर होता है हम लोगों में, हम लोग बातचीत कर सकते हैं, हम भी जानवर। तो कोई भी जानवर जीने के लिए खुद को इस वातावरण के अनुकूल बनाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन। कोई भी हो, चाहे वो मेढक हो, मुर्गी हो, हम हैं, तो जिसे भी इस दुनिया के अंदर आप जिंदा देख रहे हैं तो उसने इस समाज के अनुकूल खुद को बनाया है, उसने अडॉप्ट किया है। अडेप्ट क्या होता है? अडेप्ट मतलब होता है निपुण, ठीक है, कुशल, किसी चीज में एक्सपर्ट होना। जैसे देखा होगा आपने, कुछ लोग बकैती में एक्सपर्ट होते हैं, मतलब बातें बहुत करते हैं, बातों से पूरी दुनिया ही खींच के आपको कदमों में कर देंगे, ठीक है, तो वो होते हैं एक्सपर्ट या स्किल्ड। तो देखो एडॉप्ट मतलब आप समझ गए, तो एडॉप्ट मतलब होता है गोद लेना। I have decided to adopt a child, मैंने कहा I have decided to adopt a child. अब यहाँ देखिए, they have adopted a baby girl, उन्होंने एक बेबी गर्ल को क्या, एक बच्चे को गोद लिया, और मैंने डिसाइड कर लिया है एक बच्चे को गोद लेने के लिए। अगला देखिएगा, अडॉप्ट मतलब होता है अनुरूप बनाना। अनुरूप बनाने का मतलब है खुद को अनुकूल बनाना, ठीक है, अनुकूल, एडजस्ट करना किसी भी चीज, मतलब वो जरूरी नहीं कि वातावरण के हिसाब से खुद को अनुकूल बनाइए। जैसे मान लीजिए आप ऑफिस में गए, वहां का भी अपना एक वातावरण है, आप घर में रहते हैं वहां का अपना एक वातावरण है, दोस्तों के बीच में रहते हैं दोस्तों के बीच में अपना एक वातावरण है। किसी भी वातावरण के अनुकूल खुद को बना लेना, that is adapt करना। तो अडॉप्ट मतलब मॉडिफाई करना होता है खुद को, ध्यान रखिएगा, ठीक है, खुद को बदलना, मॉडिफाई करना, खुद को चेंज करना। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं I know how to adapt myself, I know मैं जानता हूं, how to adapt myself, खुद को कैसे एडजस्ट करना, खुद को कैसे मॉडिफाई करना है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आप यहां देखिएगा क्या लिखा हुआ है, the organisms were forced to adapt in order to survive. ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो फोर्स किए जाते हैं सर्वाइव करने के लिए, खुद को अडाप्ट कर लें, यानी खुद को अनुकूल बना लें। अब जैसे यहां लिखा अडेप्ट, अडेप्ट मतलब क्या होता है, स्किल्ड। स्किल्ड का मतलब क्या होता है भाई, ये जो व्यक्ति जो है जिसको हम लोग, अ, डेफ्ट बोलते हैं, डेफ्ट या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेक्सटेरुअस, ठीक है, एक्सपर्ट जिसे बोला जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप देखेंगे, they soon became adept At bartering in the market. Barter system आपने सुना होगा, ठीक है, कुछ लेना और देना, जैसे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के तहत आपने मुझसे दो थप्पड़ ले लिया और जब आपकी बारी आई मैं भाग गया, खैर वो बात नहीं है। बार्टर मतलब क्या हो गया कि जैसे आपने मुझे चीनी दे दिया, मैंने आपको चावल दे दिया, आदान प्रदान हमने कर लिया, ठीक है भाई। तो दे सून बिकेम अडेप्ट, वो जल्दी ही क्या हो गए, अडेप्ट हो गए बार्टरिंग सिस्टम में। आप जैसे फिक्स प्रेपोजिशन भी ध्यान दे रहे होंगे तो देखिए अडेप्ट के साथ एट लगता है, ठीक है। जैसे मैंने कहा he is adept at computer, वह कंप्यूटर में क्या है, बहुत ज्यादा अडेप्ट है, यानी बहुत ज्यादा स्किल्ड है, बहुत ज्यादा एक्सपर्ट है। अगला देखिएगा नेक्स्ट, यहाँ पे एमिकेबल, भाई दोनों का मतलब सेम होता है, ये दोनों जो है ना आपस में सिनोनिम है, ठीक है। इसका मतलब भी होता है फ्रेंडली, जिसको हम लोग एफेबल कहते हैं, इसका भी मतलब एफेबल होता है, मैत्रीपूर्ण यानी जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्ताना, ठीक है। अब जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे, मैंने लिखा भैया फ्रेंडली गुड नेचर्ड या फ्रेंडली गुड नेचर्ड, दोनों का सेम मीनिंग होता है। जैसे कहा an amicable settlement was reached, ठीक है, कैसा सेटलमेंट की बात हो रही है, एमिकेबल सेटलमेंट। जैसे मान लीजिए दो लोग हैं, अब मान लीजिए ये आपके पड़ोसी हैं कल्लू, ठीक है, ये है मान लीजिए कल्लू की मेहरारू, उनकी वाइफ। अब जाहिर सी बात है इन दोनों के बीच में किसी चीज़ को लेकर के झगड़ा हो गया। कल्लू चाहते हैं कि हम इस मार्केट में एक बच्चे को और लॉन्च करें, लेकिन उनकी बीवी थक चुकी हैं इस चीज़, इस प्रक्रिया से वो थक चुकी हैं, तो अब दोनों में बात बन नहीं रही है। तो लोगों ने सेटलमेंट कराने की कोशिश करी और उनके बीच में जो सेटलमेंट कराने की कोशिश करी वो बड़ा एमिकेबल सेटलमेंट था, ठीक है। कल्लू को अंततः मानना पड़ा, उन्होंने मान लिया। तो सेटलमेंट एमिकेबल का मतलब बहुत ही दोस्ताना था, मैत्रीपूर्ण था, मतलब हारमोनी था, तालमेल, जिसको हम कंकर्ड, जिसको हम लोग अकर्ड बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे वही चीज लिखा, he is perfectly amiable young man, वो बहुत ही एक तरीके से ना सोशल इंसान है, जिसे हम सोशल सामाजिक, बहुत ही मैत्रीपूर्ण इंसान है, ठीक है, लोगों से बेहतर तरीके से रहता है। तो ये हमारा हो गया एमिएबल। तो दोनों में मुझे लग रहा है आपको डिफरेंस क्लियर होगा, कोई डाउट किसी स्टूडेंट को, ठीक है, नहीं होगा भाई। अगर यहाँ तक की बातें समझ में आ गई है तो एक बार सभी लोग कमेंट मुझे करके बता देना। मैं आपको जितने भी आपके एग्जामिनेशन के अंदर पूछे जाते हैं ना, सारे के सारे होमोनिम मैं आपको रटा दूंगा। आप अगर मान लीजिए मेरी बातों को थोड़ा भी ध्यान दे रहे होंगे ना तो ये आपको याद हो जाएगा। जैसे यहीं पे आ जाइए, एक्सिड लिखा हुआ है, एक्सिड, तो एक्सिड का मतलब क्या होता है, एक्सेप्ट करना। एक्सेप्ट करने का मतलब मेरे भाई किसी चीज से सहमत हो जाना, यानी इधर लिख देता हूं, किसी चीज से सहमत होना यानी अग्री होना, ठीक। जैसे आपने लिखा ही graciously acceded to our request, मतलब ग्रेसियसली का मतलब विनम्रतापूर्वक हमारे रिक्वेस्ट को मान गया। तो यहाँ पे जो हमने एक्सीडेड लिखा हुआ है, इस एक्सीडेड का मतलब होता है मान लेना, लेकिन उसी के नीचे एक्सीड लिखा हुआ है। पहले एक एग्जांपल इसका मैं और दे देता हूं आप सभी लोगों को। The government, the government acceded to their demand. ऐसा तो बहुत कम बार होता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा आपको सुनने को मिल जाता होगा। जो जनता होती है या जो हमारे भाई मजदूर होते हैं, या मान लीजिए किसानों की बात करें, या हम फिर आम जनता की बात करें, जो उनके डिमांड होते हैं वो सरकार कभी-कभी मान लेती है। तो government acceded to their demands, यानी उन लोगों के डिमांड्स को जो गवर्नमेंट थे उसने क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। तो ये जो हमने एक्सीडेड लिखा है इसका मतलब होता है एक्सेप्ट करना। लेकिन उसी के नीचे जो दूसरा लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए एक्सीड लिखा हुआ है। एक्सीड, एक्सीड मतलब क्या होता है, किसी चीज का बहुत ज्यादा होना, मतलब गो बियॉन्ड, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं गो बियॉन्ड, या जिसको हम लोग बोलते हैं ओवर रिच, जिसको हम सरपास बोलते हैं, यानी अत्यधिक, हद से ज्यादा। जैसे यहां पे लिखा हुआ है कि the final cost should not exceed dollar five thousand, five thousand dollar. तो कह रहे हैं कि जो फाइनल कॉस्ट है वो पांच हजार डॉलर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहां पे एक्सीड का मतलब क्या होता है, ज्यादा होना। और ये ध्यान रखिएगा जो एक्सीड होता है उस एक्सीड का मतलब होता है किसी चीज को एक्सेप्ट करना, यानी किसी चीज को एडमिट कर लेना, ठीक है। एक्सीड जैसे हमने कहा प्रोडक्शन कॉस्ट हैव एक्सीडेड, जैसे एग्जांपल के तौर पे जो आपका प्रोडक्शन कॉस्ट था have reached rupees five C R, यानी जो आपका प्रोडक्शन कॉस्ट था वो कितना तक पहुंच चुका है, पांच करोड़ तक पहुंच चुका है, ठीक है। तो कॉस्ट हैव रीच्ड, रीच्ड, अच्छा रीच लिख दिया क्या मैंने, यहां एक्सीडेड लिख लिया, मीनिंग सेम निकलेगी, एक्सीडेड रुपीज फाइव करोड़। तो production cost have exceeded rupees five crore, ये हमारा हो गया एक्सीड। अब देखिए यहां पे लिखा हुआ कंसीड, ठीक है, इन तीनों को एक साथ रखिएगा, एक्सीड, एक्सीड और कंसीड। कंसीड मतलब भी होता है भाई स्वीकार करना, ठीक है, इसका मतलब भी होता है किसी चीज को आपने एडमिट कर लिया, एडमिट करने का मतलब स्वीकार कर लिया। जैसे कह रहा है कि she Readily concedes that there is much work still to be done. वो इस चीज को बहुत भली भांति मानती है कि बहुत सारा काम अभी, अ, much work still to be done करने के लिए अभी बाकी है, ठीक है, और बहुत सारा काम मतलब हो चुका है और बहुत सारा काम अभी करने के लिए बाकी है। तो कंसीड का मतलब होता है किसी चीज को एक्सेप्ट कर लेना या स्वीकार कर लेना। जैसे मैंने कहा I had to concede, I had to concede that, क्या लिख दिया जाए, आई हैड, uh, ओवर एक्टेड, ठीक है। मैं इस चीज को मानता हूं, मतलब आई हैड टू कंसीड, मुझे इस चीज को मानना पड़ा कि मैंने ओवर एक्ट कर दिया था। जैसे कभी-कभी कुछ लोग होते हैं ना कि ओवर रिएक्ट कर देते हैं, जितना उनको नहीं करना चाहिए उससे कहीं ज्यादा बोल जाते हैं, रिएक्शन कर जाते हैं। जैसे अनन्या पांडे को देखिए, जैसे उर्फी जावेद को देखिए, और कौन है ऐसे आपको बहुत सारे लोग मिल जाएँगे, बहुत सारे, जैसे आलिया भट्ट को देखिए, ठीक है। ये पता नहीं ये, ये, ये लोग पता नहीं इन लोगों को गुस्सा आती है मुझे, पता नहीं क्यों आती है, मुझे नहीं पता। ओवर रिएक्टेड, ओवर रिएक्टेड लिख लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा कि I had to concede that I had over reacted, मुझे इस चीज को मानना पड़ा कि मैंने ओवर रिएक्ट कर दिया था। अब यहाँ पे देखिएगा, अभी मैंने आपको एक चीज बताई थी, अल्टरेशन लिखा हुआ है यहाँ पे ना, अभी एक वर्ड थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, ए एल टी आर अल्टर, ध्यान दीजिएगा। इस अल्टर का मतलब मैंने आपको क्या बताया था, चेंज या मॉडिफाई। तो भाई ये जो हमने इससे अल्टर से बनाया है अल्टरेशन, इसका मतलब भी परिवर्तन ही होता है। बस ध्यान रखिएगा ये अल्टर नाउन है, ये भी नाउन है, ठीक है। तो ये अल्टरेशन, अगर मैं सिर्फ अल्टरेशन की बात करूँ, इसके लास्ट में देखिए क्या आया है, आपने कहा टी आई ओ एन आया हुआ है, आई ओ एन या टी आई ओ एन, तो ये अल्टरेशन हमारा नाउन है, यानी एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो यानी इनके मीनिंग में कोई बदलाव नहीं आएगा। अगर आपने इनके पार्ट्स ऑफ स्पीच को बदल दिया, इसका बिल्कुल मतलब ये नहीं कि इनके मीनिंग में कोई बदलाव आने वाला है, तो इनके मीनिंग में कोई बदलाव नहीं आएगा। जैसे लिखा है we will have to make, हमें बनाना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा, a slight alteration to the plans, यानी प्लान्स जो है आपका, प्लान्स मतलब जो आपकी योजनाएँ हैं, हमें योजनाओं में थोड़ा सा बदलाव करना पड़ेगा। अगर आपने कुछ प्लान्स बनाए हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि भाई जो आपके प्लान है वो उस हिसाब से नहीं चलते जिस हिसाब से आप चाहते हैं, तो आप उसमें क्या करते हो, थोड़े से बदलाव करते हो, थोड़ा सा अल्टरेशन करते हो, तो वो परिवर्तन। और यहाँ जो लिखा हुआ है दैट इज अल्टरकेशन। अल्टरकेशन का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझिएगा। ची-, अ, ये अल्टरेशन था ना, ये अल्टरकेशन है, अल्टर आर्ग्यूमेंट होता है इसका मतलब।
आर्ग्यूमेंट यानी बहस करना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्वेरल। जैसे मैंने कहा अकॉर्डिंग टू विटनेस, विटनेस के अनुसार the altercation between the two men, दो आदमियों के बीच में जो अल्टरकेशन था, अल्टरकेशन मतलब जो लड़ाई झगड़ा था, स्टार्टेड इनसाइड द रेस्टोरेंट, वो कहाँ शुरू हुआ था, रेस्टोरेंट के अंदर शुरू हुआ था। अब एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा, दो एग्जाम्पल दूंगा आपको, उसके अंदर हमें बताना पड़ेगा कहाँ पे अल्टरेशन लिखोगे, कहाँ पे अल्टरकेशन लिखोगे। जैसे मैंने कहा, आ, केयरफुल, ये फिर से ब्लैक हो गया था ना, ये आज ज्यादा बार हो गया, जैसे आज के यूट्यूब की क्लास में ये नहीं हुआ था, अभी कुछ ज्यादा बार हो रहा है, कोई बात नहीं, देखते हैं। आप यहाँ बताओ हम क्या फिल करेंगे। और नेक्स्ट लिखा मैंने कहा I had an with the ticket collector. तो इन दोनों में आपको बताना है कि कहाँ पे अल्टरेशन भर दें, कहाँ पे अल्टरकेशन भर दें। आप थोड़ा सा भी ध्यान से पढ़ोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे I had an with the ticket collector, यानी वो कह रहा है कि जैसे मान लीजिए आप सफर करते हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि जो टिकट कलेक्टर होता है अगर वो अननेसेसरी बहस करे या पैसा मांगे तो इंसान की बहस हो जाती है, कहा सुनी हो जाती है। तो I had an, यहाँ पे क्या हो जाएगा, अल्टरकेशन, यानी हमारा क्या हो गया था, थोड़ा बहस हो गया था टिकट कलेक्टर से। केयरफुल अल्टरेशन, यहाँ पे क्या हो जाएगा, careful alteration of old buildings, क्योंकि जो ओल्ड बिल्डिंग्स वगैरह होती हैं उनको चेंज किया जाता है, उनको परिवर्तन किया जाता है, ठीक है। हाँ थोड़ा सा हो रहा है, ब्लैक एंड वाइट हो रहा है, ठीक है, मैं समझ सकता हूँ। कितनी बार हो गया आज, तो तीन बार हो गया ना शायद, दो तीन बार हो गया ऐसा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि भाई एक्सीड है, एक्सीड है, कंसीड है। एक्सीड मतलब मान लेना, अग्री करना। एक्सीड मतलब होता है ओवर रीच करना, और कंसीड मतलब होता है आपका अग्री या एडमिट करना। अल्टरेशन मतलब होता है आपका परिवर्तन, अल्टर से बना है। अल्टरकेशन मतलब होता है क्वेरल करना यानी आर्ग्यूमेंट करना, ठीक। अगला देखते हैं अपोजिट, अपोजिट, अफेक्ट, इफेक्ट। ये तो खैर मैंने कई बार यूट्यूब पे भी बताया है, बाकी ये दोनों को एक बार आप लोग देखो। अपोजिट, अपोजिट, ये वाला तो अपोजिट आपको पता ही है, ठीक है, विपरीत होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, जिसे हम कंट्रास्ट बोलते हैं, ठीक। और ये जो अपोजिट होता है, इस अपोजिट का मतलब होता है अप्रोप्रिएट, अप्रोप्रिएट यानी उपयुक्त होना, किसी चीज का उपयुक्त होना या उचित होना, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे पहले मैं बता देता हूं। जैसे मैंने कहा एन कोटेशन, अब आपको यहां बताना है।
क्या लिखूं, एन अपोजिट कोटेशन या अपोजिट कोटेशन, ठीक है, Q U O T A T I N, ठीक है। कोटेशन का मतलब अगर आप लिखना चाहो तो यहाँ पे लिख सकते हो वाक्यांश, इसका मतलब आप क्या लिख सकते हैं, वाक्यांश लिख सकते हैं। तो आपको बताना है कि ये अपोजिट कोटेशन होगा या अपोजिट कोटेशन होगा, दोनों में से कौन सा होगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप देखना चाहें तो यहाँ देख सकते हैं कि हर रिमार्क जो उसकी टिप्पणी थी, रिमार्क मतलब होता है किसी चीज पर टिप्पणी देना, आर एक्सट्रीमली अपोजिट, बिल्कुल उचित थी, पूर्ण रूप से उचित थी, टू द प्रेजेंट डिस्कशन, यानी वर्तमान समय में जो डिस्कशन है, ठीक है, उसके हिसाब से देखा जाए तो जो उसकी टिप्पणी थी वो बिल्कुल ही अपोजिट थी, मतलब बिल्कुल ही उपयुक्त थी, बिल्कुल सुटेबल थी। यहाँ कह रहा है कि आंसर्स आर गिवन, जो आंसर्स दिए गए थे ऑन द अपोजिट पेज, वो कहाँ दिए गए थे, अपोजिट पेज पे दिए गए थे, यानी कॉन्ट्राडिक्शन की बात हो रही है। तो यहाँ पे मैंने आपसे कहा कि क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा एन अपोजिट कोटेशन, ठीक है। कैसा कोटेशन था, बिल्कुल अपोजिट कोटेशन था। अपोजिट कोटेशन का मतलब बिल्कुल उपयुक्त कोटेशन था, बिल्कुल वो जो कोटेशन था वो सुटेबल था, जिसको हम लोग जर्मीन भी बोलते हैं, जिसे हम लोग रेलेवेंट बोलते हैं, ठीक है, जर्मीन या रेलेवेंट। अगर अफेक्ट और इफेक्ट की बात करें तो भाई अफेक्ट मतलब बता चुका हूं, इसका एक तो मतलब प्रिटेंड करना भी होता है, दिखावा करना, जब दिखावा करना है जिसको हम लोग बोलते हैं बहाना करना, ठीक है। इसका एक मतलब होता है इन्फ्लुएंस, मतलब आप यहाँ पे प्रभावित करना लिख सकते हैं किसी को, ठीक है। जैसे मैंने आपसे कहा both the buildings were affected by fire, जो दोनों बिल्डिंग्स थी वो फायर से क्या हो गई, आपने कहा सर अफेक्टेड हो गई यानी प्रभावित हो गई, तो यहाँ इसका मतलब हो गया प्रभावित होना, ठीक है। अब जैसे मैंने आपसे कहा कि सी कहाँ लिखूं, यहां लिख दूं, यहां लिख देता हूं, she affects illness when she is asked to study, S T U D Y, ठीक है। She affects illness when she is asked to study, जब भी उससे पढ़ने के लिए पूछा जाता है तो वो क्या कर लेती है, बीमारी का बहाना बना लेती है। सी अफेक्ट्स इलनेस, यहां पे अफेक्ट्स का मतलब क्या है, यहां अफेक्ट्स का मतलब बहाना बनाना है। वह बीमारी का बहाना बना लेती है जब उससे पढ़ने के लिए पूछा जाता है। या यहाँ पे आप ये भी कह सकते हो बहाना बनाने का मतलब प्रिटेंड करना, क्योंकि जब आप बहाना बनाते हो दिखावा करना, जब आप किसी चीज को लेकर के अगर आप दिखावा करोगे तो एक तरीके से आप बहाना ही तो बना रहे हो, तो दिखावा करना होता है, बहाना बनाना होता है। तो she affects illness when she is asked to study, जब उससे पढ़ने के लिए पूछा जाता है तो बहाना बना लेती है, ठीक है। तो यहाँ पे अफेक्ट का मतलब प्रभावित करना हो गया, यहाँ पे इसका मतलब बहाना करना या प्रिटेंड करना भी होता है। एक एग्जाम्पल जैसे यहाँ देखिएगा, your opinion will not affect my decision, यानी जो तुम्हारा ओपिनियन है वो मेरे डिसीजन को अफेक्ट नहीं करेगा। अफेक्ट करने का मतलब कह रहा है कि वो मेरे तुम्हारे सॉरी प्रभावित नहीं करेगा, ठीक है, मतलब मेरे डिसीजन को प्रभावित नहीं करेगा। और ये इफेक्ट, इफेक्ट क्या है, नाउन के तरीके से काम करता है, यहाँ लिखा हुआ इफेक्ट मतलब भी प्रभावित करना होता है। जैसे ये अफेक्ट है वर्ब के तरीके से काम करता है और ये इफेक्ट नाउन के तरीके से काम करता है। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, the result show a statistically significant effect. अब यहाँ पे ये सिग्निफिकेंट क्या है, एडजेक्टिव है, तो एडजेक्टिव के बाद आप क्या लिखोगे, नाउन लिखोगे, ठीक है। जैसे मैंने कहा आपसे एग्जाम्पल के तौर पे, कहाँ लिखूं भाई, जगह ही नहीं दिख रही है कहीं पे, चलिए यहीं चिपकाते हैं इसको। जैसे मैंने लिखा करप्शन हैज अ ट्रेमेंडस, अब अगर मैं यहाँ पे ब्लैंक आपको दे के पूछूं क्या भरूं, corruption has a tremendous what, affect या इफेक्ट, तो आप थोड़ी सी भी अगर बुद्धि लगाओगे अपनी समझदारी तो आप बता दोगे। देखो करप्शन हैज, एक तो यहाँ पे आपने ए लिखा हुआ है, दूसरी बात यहाँ पे आपने ट्रेमेंडस यानी एडजेक्टिव लिखा हुआ है, एडजेक्टिव के बाद आप नाउन लिखोगे तो आपको यहाँ क्या लिखना पड़ेगा, इफेक्ट। जैसे यहाँ पे आपने एडजेक्टिव लिखा था तो एडजेक्टिव के बाद आपको नाउन लिखना पड़ेगा, नाउन क्या होता है, इफेक्ट होता है। उसी तरीके से corruption has a tremendous effect, यहाँ पे आपको क्या लिखना पड़ेगा, नाउन लिखना पड़ेगा। समझ गए आप? तो यहाँ पे अफेक्ट और इफेक्ट, तो भाई एक बार जल्दी से सारे स्टूडेंट बता दो, ये भी समझ में आ गया और ये भी समझ में आ गया, इसमें कोई डाउट नहीं है किसी बच्चे को, यहां तक कोई डाउट नहीं है तो लास्ट देखो, ठीक है। एक लिखा है अलूजन, एक लिखा है इल्यूजन, एक लिखा एल, ये भी लिखा एल, ठीक है। अब इसमें देखो डिफरेंस, पहले मीनिंग समझा देता हूं, यही समझ में आ जाएगा। ये जो अलूजन है, अलूजन का मतलब इशारा होता है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं हिंट, हिंट एट, ठीक है, इशारा कि हिंट देना। इल्यूजन मतलब भ्रम होता है, भ्रम, जिसको हैलुसिनेशन बोलते हैं। ये वर्ड कभी सुना है आप लोगों ने, हैलुसिनेशन, जिसको हम लोग इमेजिनेशन भी बोल सकते हैं, इमेजिनेशन। क्योंकि भाई देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ अनरियल। कोई चीज अगर अनरियल है, कोई चीज अगर वास्तविक नहीं है, अगर कोई चीज अवास्तविक है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो इमेजिनरी चीज होगी, क्योंकि अवास्तविक वही चीज होती है जिसकी कल्पना की जाए, ठीक है। जैसे लोग कल्पनाओं में खो नहीं जाते, आशिकों को देखो बहुत कल्पनाएं करते हैं, ठीक है। वो मनी मन में तुमने मुझे I love you बोला तो मैं तुम्हारी पत्नी हो गई। एक मैंने ऐसे रील्स देखा था, एक छपरी थी, अरे भाई 18 साल की भी वो नहीं थी, ये पंद्रह सोलह साल चौदह साल के बच्चे हैं ना, मुंह जैसा इनका मुंह नहीं होता, किसी लायक नहीं होते। तुमने मुझे जिस दिन I love you बोला मैंने उसी दिन तुम्हें अपना पति मान लिया था। अबे साले कैसी बातें करते ये सब। तो ये सब क्या, ये, ये हेलुसिनेशन है, ये इल्यूजन की प्रकाष्ठा है, भ्रम है ये, ठीक है, ये इमेजिनेशन है उनका। कहते हैं ना कि, अ, any idea without execution is just illusion. कोई भी आइडिया बिना एग्जीक्यूशन के बस एक इल्यूजन है। अगर कोई आइडिया आपके दिमाग में आया, आप उसको एग्जीक्यूट मत करिए, आप उसको अप्लाई मत करिए, वो क्या है, एक भ्रम है, आपका भ्रम ही तो है और क्या है वो, ठीक है। तो भाई इल्यूजन मतलब भ्रम होता है, इमेजिनेशन, अनरियल, हेलुसिनेशन। कह रहा है कि she is under the illusion that she will get the job. वो भ्रम में है कि उसकी क्या नौकरी लग जाएगी, उसको नौकरी मिल जाएगी, समझ गए। अब जैसे एल ए, ये देखो ए I L, ये है, ये है ए एल ई, डिफरेंस देखते रहिएगा। अलूजन इल्यूजन में देखिएगा, यहाँ पे आई है, यहाँ पे ए है, ठीक है। ये छोटे छोटे डिफरेंस नोटिस करिएगा आप लोग, ठीक है। जैसे एल मतलब सफर करना होता है, सफर करने का मतलब वो सफर नहीं, ठीक है, ट्रबल करना होता है। She has been ailing for years, मतलब वो बहुत सालों से ट्रबल कर रही है, बहुत सालों से बीमार पड़ी है, बहुत सालों से किसी चीज से ग्रसित है, किसी भी तरीके से आप कन्वे कर सकते हैं। तो एल मतलब ये होता है। और ale a type of beer होता है, अ टाइप ऑफ बियर मतलब एक पेय पदार्थ होता है जिसमें अल्कोहल की मात्रा I think four percent या सिक्स परसेंट होती है, ऐसे कुछ। अब आप मुझसे ये मत पूछना आपको इतना एक्यूरेट कैसे पता है, मैं नहीं पीता भाई, ना मैं मांस मछली खाता हूँ अब, अब ना मैं मांस मछली खाता हूँ, ना मैं अब अल्कोहल लेता हूँ, ये सबसे मैं दूर हूँ। The chief drinks were ale and mead. ये जो एल लिखा हुआ है ना, बात ड्रिंक की हो रही है, तो यहाँ पे इसका मतलब क्या हो गया, a kind of beer, a type of beer.